हेलो फ्रेंड, पूर्णा ढाबा में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जाड़ों के दिनों में हरी भरी मटर की जितनी रेसिपी बनाई जाए उतनी कम है। आज मैं आपको एक कप मटर से ऐसी रेसिपी बताऊँगी कि जिसमें ना ही आपको मैदा की, ना ही बेसन की और ना ही आटे की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको उसे फ्राई करने की ज़रूरत है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक मिक्सी के जार में एक कप ये छिली हुई मटर के दाने लिए। ये फ्रेश मटर है। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं हो तो फ्रोजन मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा और चार हरी मिर्चों को हम बिल्कुल दरदरा पीस लेंगे। हमें इसमें पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। ये देखिए, मैंने सभी मटर को बिल्कुल दरदरा पीस लिया है। अब गैस पर मैंने एक पैन लिया है, उसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। आधा चम्मच हींग और अब अपनी मटर इसमें डाल देंगे। और मटर को थोड़ा सा अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें जो मॉइस्चर हो वो ख़त्म हो जाए। और ये देखिए मटर अच्छे से भुन गई है, अच्छे से इसका मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो गया है, बिल्कुल ड्राई हो गई है। अब मैंने ये दो उबले हुए आलू लिए हैं, ये इसमें हाथ से फोड़कर ही डाल देंगे और आलू को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़े से सूखे मसाले डालते हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और ये मैंने एक चम्मच सौंफ ली है। फ्रेंड्स, इस नाश्ते में सौंफ बहुत अच्छी लगती है, इसलिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और सभी मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से स्टफिंग को खूब भून लेंगे। अब इसमें सबसे बाद में एक चम्मच नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अपनी स्टफिंग को एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब अपनी स्टफिंग को पूरी तरीके से हम ठंडा कर लेंगे। जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है, तब तक मैंने एक मिक्सी के जार में ये डेढ़ कप सूजी ली है। ये महीन या मोटी जो भी सूजी आपके पास हो, आप उसे ले लीजिए। इसे मिक्सी में डालकर बिल्कुल महीन पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर ली है। अब इसे एक दूसरे बोल में लेंगे और इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। और ये मैंने एक चौथाई कप इसमें ऑयल लिया है, ये इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, लेकिन ये ऑयल भी बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। आप इस नाश्ते को बिल्कुल पूरी तरीके से ऑयल फ्री बना सकते हैं और अच्छी तरीके से आटे में अपने ऑयल को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा गर्म पानी डालकर हम एक से सॉफ्ट डो बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, ये सूजी है, इसलिए फूलती है, इसलिए इसका डो थोड़ा सॉफ्ट ही बनाइएगा ताकि रखने के बाद ये अपने आप ही टाइट हो जाएगा। और ये देखिए, हमारा आटा गूंथ कर तैयार हो गया है। इसे अच्छे से थोड़ा सा गूंथ कर चिकना कर लेंगे और सारे आटे को अच्छे से समेट कर रख देंगे और इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही ढककर रेस्ट करने रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद देखिए हमारा आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसे फिर से हम थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। और ये देखिए हमारा आटा अच्छे से चिकना हो गया है और स्टफिंग भी पूरी ठंडी हो गई है। अब हम इसको एक लॉक की तरह बना लेंगे और इसमें से छोटे-छोटे से पेड़े तोड़ लेंगे। सारे पेड़े एक बराबर सेक लेंगे। जितना आटा हम एक रोटी के लिए यूज़ करते हैं उतना ही आटा हम इसके लिए यूज़ करेंगे और सारे आटे की ऐसे ही पेड़े बनाकर रख लेंगे। अब इन्हें बिल्कुल अच्छे से गोल कर लेंगे।
और ये देखिए, मैंने अपनी सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हाथ से ही इसे हम फ्लैट करेंगे और इसके अंदर अपनी ए, एक चम्मच स्टफिंग भर देंगे और अच्छी तरीके से इसे बंद कर देंगे और पूरा अच्छे से गोल बॉल की तरह बना देंगे। ये देखिए, मेरी एक कचौड़ी बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से हम दूसरी भी बनाकर रख लेंगे। और सारी कचौड़ियों को ऐसे ही बनाकर रख लेंगे। और ये देखिए, मैंने अपनी सारी कचौड़ियाँ ऐसे ही बनाकर रख लिए हैं। अब इस नाश्ते को मैंने बनाने के लिए आज एक अप्पा स्टैंड लिया है। अप्पा स्टैंड में हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर उसे ग्रीस कर देंगे ताकि हमारा नाश्ता बिल्कुल भी चिपके नहीं। और अब इसमें एक एक का अपना का बॉल रख देंगे। अब ये देखिए, मैंने सारे सांचों में एक एक बॉल डाल दी है। इधर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल भी गर्म होने रख दिया था। फ्रेंड्स, अगर आप इस नाश्ते को तलकर बनाना चाहते हैं तो एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने भी रख सकते हैं। और इस अपनी इन कचौड़ियों के ऊपर हम हल्का सा ब्रश से ऑयल फेर देंगे। बस बहुत थोड़ा सा ही ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप बिना ऑयल के बनाना चाहते हैं तो इसे ऐसे बना सकते हैं और अगर ऑयल का बनाना चाहते हैं तो इसे एक कढ़ाई में तलकर भी बना सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से नीचे से सिकने लगी हैं। सारी बॉल्स को बार बार पलट पलट कर सेक दें, सेक लेंगे और चारों तरफ से हम इसे लाल कर कर बिल्कुल अच्छे से सेकना है। इधर हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम अपनी थोड़ी सी बॉल्स डाल देते हैं और इन्हें भी अच्छे से सेक लेते हैं। इस समय भी कढ़ाई का लो फ्लेम, गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा और लो फ्लेम पर ही इन्हें सेकिएगा ताकि ये अंदर तक अच्छे से खस्ता हो जाए और अच्छे से सिक जाएं।
सारी कचौड़ियाँ देखिए अच्छे से लाल होने लगी हैं और लो फ्लेम पर ही इन्हें अच्छे से पलट पलट के सेक लेंगे। और इधर देखिए हमारी अप्पा स्टैंड वाली कचौड़ियाँ भी सिकने लगी हैं, इन्हें भी अच्छे से हम पलट देंगे और सब तरफ़ अच्छे से सेक लेंगे। कढ़ाई वाली कचौड़ियाँ हमारी अच्छे से लाल होने लगी हैं। इन्हें निकाल कर हम बाहर कर लेंगे। और ये देखिए हमारी इधर कचौड़ियाँ कितनी अच्छे तरीके से सिक रही हैं, सब तरफ़ एक से अच्छे से लाल होने लगी हैं। इन्हें भी हम बार बार उलट पुलट करते रहेंगे। इन कचौड़ियों को निकाल कर बाहर कर लीजिए। और ये देखिए कितने अच्छे से कचौड़ियाँ सिक गई हैं। इधर अप्पा स्टैंड वाली कचौड़ियाँ भी कितनी अच्छी तरीके से लाल हो रही हैं। इसमें मात्र मैंने बहुत थोड़े से घी का यूज़ किया है और अच्छे से ये कचौड़ियाँ भी हमारी पकने लगी हैं। थोड़ा सा और सिक जाने के बाद इन्हें भी अच्छे से निकाल कर बाहर कर लेंगे। और ये देखिए ये कचौड़ियाँ भी अच्छे से बनकर तैयार हो गई हैं। इन्हें निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। और ये लीजिए एकदम मज़ेदार मटर का नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल हेल्दी तरीके से ये मटर का ये नाश्ता बनाकर रखिए, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा।
और ये देखिए हमारी दोनों तरीके की कचौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। और अगर आप इन्हें ऑयल में तलकर खाना चाहते हैं तो ऑयल में तलकर बना लीजिए और अगर बिना ऑयल के खाना चाहते हैं तो बिना ऑयल की भी बनाकर रख सकते हैं। साथ ही साथ आप इन्हें एक से दो दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। तो एक बार इस तरीके से कचौड़ी बनाकर देखिए फ्रेंड्स, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएँगी। मैं एक कचौड़ी आपको तोड़कर दिखाती हूँ, इसमें कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है और ये अंदर से भी कितने अच्छे से सिकी हुई हैं। चाहे ऑयल वाली कचौड़ी हो या बिना ऑयल वाली, दोनों ही तरीके की कचौड़ियाँ खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। तो एक बार बना कर रख लीजिए और अपने बच्चों से को या बड़ों को शाम के नाश्ते या सुबह के नाश्ते में दीजिए, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें।